बरसर से नग्यार सड़क पिछली डेट माह से बड़े बाहनों के लिए बंद है बस सुखधा ना मिलने की कारण यहां की लोगों को बड़ी परिशानी का सामना करना पड़ रहा है सबसे जादा परिशानी स्कूल वो कॉलेज जाने वाले चात्रों को आ रही है क्योंकि उन्हें आट से दस किलोमीटर पैदल या निज़ी गाड़ियां करके स्कूल वो कॉलेज पहुँचना पड़ रहा है इस सडक मारक से तीन पंचाईतों की लोग जूरते हैं लोगों का आरोप है कि विभाग ने सडक पर डंगा लगाने का काम तो शुरू कर दिया है मगर ये कारे धीमी गती से चल रहा है जिसकारन ग्रामिनों में विभाग की कारे परनाले की प्रती रोश है लोगों का कहना है कि बड़सर बाजार जाने के लिए टैक्सियों का सहारा लेना पड़ रहा है लोगोंने विभाग से जल से जल सडक को ठीक करवाने की गुहार लगाई है स्थानी ग्रामिन का कहना है कि 3 सितंबर से सडक बंद है और तब से आज तक वो रोड शुरू नहीं हुआ है और बारी वहिकल जो अब चल नहीं पा रहे हैं काफी दिन तो छोड़े वहिकल भी नहीं चल पाए उसके लिए अपने विवाग को जानकारी दी जैए को बताया और एक्सिन को बताया पर अभी तक रोड में बारी वहिकल चल पाएं तो यहां के आने वाले जो लोग हैं वो कैसे सफर करते हैं बड़ी गाड़ी तो बड़ी गाड़ी तो चली निरेए जा रहे हैं या किसी को समान मंगवान है बारी वहिकल से तो बाया तलाई आ रहा है या बाई ट्रेक्टर आ रहा है और टैक्सी से आना पड़ 26 राहूल का कहना है कि सड़क डेड़ मास ते बंधे जिस कारण यहां बसे भी नहीं आ जा रहे हैं और हमें पैदल ही कॉलेज जाना पड़ रहा है अधिर लोग निर्मान विभाग के सहायक अभियनता अनिल शर्मा का कहना है कि जल्द सड़क को ठीक करवा दिया जाएगा और अगले सब्ता तक बड़ी बाहनों के लिए सड़क खोल दी जाएगी जो था बंधो हो गया था काम उसको रात दिन में जाके ठेकेदार कर रहा है अभी थोड़ा सा चलो को उसमें कमी अगर आई होगी तो उसको देखके जल्द इसको फिकरवा दिया जाएगा और जल्दी काम को पूरा करेंगे जाएगा तक इसमें जो बड़ी बाहन चलने के लाइक हो जाएगा इसमें इसमे जोड़ा जयाएगा झालना कर लाएगा मिन जोड़ा झालना Bowl 5000 सकार जाएगा जाएगा जाएग